सूट की कटिंग के लिए हमने दो मीटर फैब्रिक लिया है, ये प्रिंट वाला है, जैसा कि इसका बॉटम है। प्लाजो की कटिंग में मैंने आपसे ये बात क्लियर की थी कि अगर आप प्रिंट वाले कपड़े की कटिंग करें तो आप उसके फोल्ड लेने से पहले एक बार उसको अच्छी तरह से सेट कर लें, समझ लें कपड़े को कि इसका फ्लावर किस साइड में गिरेगा, ऊपर जाएगा कि नीचे जाएगा, दोनों पार्ट बराबर आएंगे या नहीं आएंगे। तो आप इसके प्रिंट को एक बार अच्छी तरह से खोल के देख लीजिए। तो यहाँ पे देखिए इस फैब्रिक में प्रिंट दोनों साइड का है, ऊपर भी इसके मतलब फ्लावर गए हैं, नीचे भी गए हैं। तो मैं इसको किसी साइड से फोल्ड ले सकती हूँ। मैं इसको इस प्रकार से फोल्ड कर ली। अगर आपका चेस्ट साइज़ कम है तो आप ऐसे खड़े में इसको फोल्ड करके निकाल सकते हो, एक साइड से आपका कपड़ा बच जाएगा। लेकिन अगर आपकी चेस्ट साइज़ ज़्यादा है तो आपको इसको दूसरी साइड से फोल्ड लेना पड़ेगा। यहाँ पे जो मेरी चेस्ट साइज़ है वो है थर्टी टू इंच की कटिंग करनी है। तो ये हमारा इसमें आ जा रहा है इस प्रकार से, तो हम ऐसे फोल्ड ले ले रहे हैं। आपकी साइज़ जो भी है आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग ही फोल्ड लगाइए। यहाँ पर मैं जिस सूट की कटिंग कर रही हूँ उसकी साइज़ है चेस्ट साइज़ थर्टी टू है, है थर्टी टू इंच का हमने लूजिंग डाला तो थर्टी टू हो गया। वेस्ट है ट्वेंटी एट, हिप है thirty two, front neck seven, back neck five, sleeve fourteen point five. इसकी लेंथ रखनी है thirty eight ready, two inch हम प्लस करेंगे, फोर्टी से इसकी हम कटिंग करेंगे। आपको जो भी लेंथ रखनी है सूट की उसमें टू इंच प्लस करके इसकी कटिंग कीजिए। चेस्ट साइज़ जैसे यहाँ पे मेरे थर्टी है तो मैंने इसमें दो इंच प्लस किया है लूजिंग के लिए, तो आप भी अपने चेस्ट, हिप और कमर के साइज़ में टू टू इंच का प्लस ले लीजिए। अगर आपका जो साइज़ है वो बॉडी नाप है तो, अगर आपका कपड़े का नाप है तो आप सेम वही नाप रखिए, उसका फोर्थ भाग। तो इस प्रकार से हमने फोल्ड कर लिया। फोल्ड करने के बाद अब हम इसकी लेंथ लेंगे। तो लेंथ हमने, ये हमारा कपड़ा डबल फोल्ड है अभी, तो हमने इसकी लेंथ लिया, जैसे हाफ इंच ऊपर जाएगा और डेढ़ इंच नीचे फोल्ड होगा दामन में नीचे से। तो दो इंच का मार्जिन हमने लिया, फोर्टी इंच का हम इसकी कटिंग करेंगे। इसको रेडी हमको थर्टी एट रखना है, तो आपकी जो भी साइज़ है उसमें दो इंच का मार्जिन ऐड करके इसकी कटिंग इस प्रकार से लेंथ की कीजिए। तो हमने यहाँ पे निशान लगा लिया और इसको सीधी लाइन ड्रा करके यहाँ से हम कपड़े की कटिंग करके अलग कर लेंगे। तो गाइज आपके समझ में आ गया होगा कि लेंथ हमको कैसे लेनी है। जितनी आपको सूट की लेंथ रेडी रखनी है उसमें दो इंच मार्जिन ऐड करके हाफ इंच ऊपर का फोल्ड आएगा, डेढ़ इंच नीचे का फोल्ड आएगा। आप अपने लेंथ की कटिंग कर लीजिए इस प्रकार से। तो मुझे उम्मीद है कि लेंथ लेना आपको आ गया होगा। अगर कहीं पर भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस प्रकार से हमने लेंथ की कटिंग कर ली। अब कपड़े को हम इस प्रकार से फोर फोल्ड कर लेंगे। देन हम नेक का निशान लगाएंगे। नेक का विड्थ हमको रखना है ढाई इंच, यहाँ पर शोल्डर रखना है सिक्स इंच का और अब हम ऊपर से नीचे तक इस प्रकार से इंची टेप को जैसा कि वीडियो में आपको दिख रहा लगा लेंगे। लगाने के बाद हमको यहाँ तीन निशान लगाने, फर्स्ट वाला सेवन इंच पे, सेकंड वाला फोर्टीन पे, थर्ड वाला ट्वेंटी वन पे। मतलब सारे निशान में सेवन सेवन इंच का डिफरेंट होगा। तीनों निशान पे हम इस प्रकार से लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ये फर्स्ट लाइन, ये सेकंड लाइन कमर की हो जाएगी और ये थर्ड लाइन हिप की हो जाएगी। तो ये हमारे तीनों निशान लग चुके हैं। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को यहाँ तक समझ में ज़रूर आया होगा, कोई डाउट नहीं होगा। अगर कोई भी डाउट बचता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। तो ये हमारे तीनों निशान हैं, ये हिप का है और ये चेस्ट का है, बीच वाला जो है वो कमर का है, ये कमर का है, नीचे वाला हिप का है। तो ये तीनों निशान हमने लगा लिया। यहाँ से हम ढाई इंच का नेक लिए विड्थ, और इधर हम लेंगे गले की लेंथ, और ये हमारा शोल्डर है सिक्स इंच का। तो शोल्डर पे हम नीचे से भी सिक्स इंच ऐसे डॉट लगा के इसको सीधा लाइन ड्रॉ कर लेंगे। यहाँ पे हमको आर्म होल की गोलाई देनी है। गोलाई के लिए हम कोने से डेढ़ इंच पे एक पॉइंट लगाएंगे। इसी पॉइंट को टच करते हुए हम आर्म होल का राउंड देंगे। ये आर्म होल का राउंड हमारा दोनों पार्ट के लिए, आगे और पीछे के लिए। जब हम आगे वाला पार्ट अलग कर लेंगे तो हाफ इंच का आर्म होल हम अंदर डाउन कर लेंगे। अब हमको फर्स्ट लाइन पे चेस्ट की साइज़ रखनी, जो भी आपकी चेस्ट साइज़ है उसका फोर्थ भाग यहाँ पे आप लगा लीजिए। जैसे मेरा था थर्टीन इंच, दो इंच मार्जिन ऐड किया थर्टी टू, और यहाँ पे मैंने एट इंच का फोर्थ भाग जो आया लगा लिया। कमर का भी हम फोर्थ भाग यहाँ पे लगा लेंगे। जो भी आपकी कमर की साइज़ आ रही है मार्जिन ऐड करने पे उसका फोर्थ भाग यहाँ पे रख लीजिए। ये हमारी फिटिंग की लाइन तैयार होगी इसी डॉट पे। हिप का भी हम फोर्थ भाग यहाँ पे रखेंगे। इस मेजरमेंट में हिप साइज़ थी थर्टी टू, तो हम यहाँ पे फोर्थ भाग एट इंच का निशान लगा लिए इस प्रकार से। निशान लगाने के बाद जो बिगनर्स हैं वो अधिकतर क्या करते हैं, ऐसे क्रॉस को मिला देते हैं सारे निशान को। तो ये चीज़ बिल्कुल गलत है, ऐसे नहीं करना। यहाँ पे हमारा चोंच सा निकल जाता है। यहाँ के लिए हम एक एक इंच की लाइन ऐसे ड्रॉ कर लेंगे दोनों साइड और इसको इस प्रकार से ऐसे मिलाएंगे लाइन को। मतलब कमर पे दोनों साइड हम निशान के एक इंच इधर एक इंच उधर, दो इंच की लाइन इस प्रकार से ड्रॉ करके ऐसे सीधी और ऐसे मिला लेंगे। तो ये चीज़ हमारी फिटिंग की अच्छी सी शेप में आ जाएगी, गोलाई सा, और आपका यहाँ पे कमर पे नुकीला सा नहीं निकलेगा। अब हम डेढ़ इंच दो इंच जो भी आपको मार्जिन रखना आप मार्जिन रख लीजिए कटिंग के लिए। अंदर वाली साइड जो निशान लगा है वो फिटिंग का है और बाहर वाली ये कटिंग का है। इस लाइन पे हम कटिंग करेंगे।
तो गाइस यहाँ तक आप लोगों को ज़रूर समझ में आया होगा। अब हम नेक का देखेंगे तो नेक की साइज़ जो भी आपको कोई अलग डिफरेंट रखना है तो आप रख सकते हो, राउंड रखना तो राउंड भी रख सकते हो। मैं यहाँ पे नेक की कटिंग बाद में करूँगी, वहाँ पे बकरम लगाना है और बैक पार्ट अलग करने के बाद मैं बैक पार्ट की कटिंग करूँगी। तो ये तीनों कट हमने लगा दिया, एक चेस्ट का, एक कमर का, एक हिप का निशान हो गया। इस प्रकार से हम दोनों पार्ट को अलग कर लिया। अलग करने के बाद ये हमारा बैक पार्ट है। बैक पार्ट को हम इस प्रकार से फोल्ड अच्छी तरह से लगा लेंगे फिर से और यहाँ पे हम नेक की कटिंग कर लेंगे। नेक की कटिंग हमको जितनी हमने नेक की विड्थ रखी थी सेम वही रखनी है। नीचे की लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग घटा बढ़ा लीजिए। मेरे को यहाँ पे फाइव इंच का लेंथ रखना है तो मैं यहाँ पे लेंथ फाइव इंच की रखूँगी। आप इससे घटा बढ़ा भी सकते हो। तो इस प्रकार से हमने पीछे का जो नेक है राउंड ही रखा है। आगे के नेक में हम थोड़ा सा डिफरेंट देंगे, नहीं तो पता नहीं चलेगा कि दोनों साइड एक ही प्रिंट है तो कौन सा आगे का है कौन सा पीछे का। जब बाजू में क्रॉस कटेगा तो वो गलती से पीछे भी जा सकता है, तो इसलिए थोड़ी सी निशान बनाने के लिए आगे का नेक हम थोड़ा सा डिफरेंट देंगे। तो ये हमारा पीछे का नेक हो गया और आगे के नेक हम बुकरम पे कटिंग करेंगे। तो इसके लिए हमने बुकरम ले लिया, इस प्रकार से फोल्ड कर लेंगे। आपको जो भी शेप देना, आप राउंड देना चाहते हो तो राउंड दे लीजिए, पाँच शेप देना चाहते हो तो पाँच शेप दीजिए, जो भी आप देना चाहते हो। यहाँ पे हमने सेम ढाई इंच का इस प्रकार से निशान लगाया और जो लेंथ रखनी गले की आप लेंथ रख लीजिए। लेंथ मेरे को यहाँ पे सेवन इंच की रखनी है। तो ऊपर से तो हमने ढाई इंच रखा है, नीचे से हम थोड़ा सा ब्रॉड भी कर सकते हैं, इसको पौने तीन कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमको कुछ ऐसे पाँच शेप में देना है। तो इस प्रकार से हम इस बॉक्स को रेडी करेंगे। रेडी करने के बाद यहाँ पे हम निशान लगाएंगे। तो मैं यहाँ पे शेप कुछ इस प्रकार से दे रही हूँ, आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग शेप दीजिए। और इस शेप के बाद हम इस पर कटिंग कर लेंगे। जैसे हम नॉर्मल नेक की कटिंग करते हैं ऐसे हम पकड़ेंगे, उंगली से दबाए रखेंगे हम इसको और इसी निशान पे हम कटिंग करेंगे। आउट में भी हम एक इंच का मार्जिन रखते हुए गले की पट्टी को कट कर लेंगे। जब तक हम कटिंग कर रहे हैं नेक की, आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मेरे चैनल पे इस प्रकार की डेली वीडियो अपलोड होती रहती है, आप एक बार मेरे चैनल पे विजिट करके देखिए, आपको ज़रूर यूजफुल वीडियो वहाँ पे मिलेगी। गाइज़ अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना और वीडियो देखने के बाद फीडबैक ज़रूर देना। गले की कटिंग करने के बाद हम बाजू की कटिंग करेंगे। बाजू की कटिंग के लिए हमने जो इसकी चौड़ाई रखनी है बाजू की, वो अपने चेस्ट के अकॉर्डिंग रखनी है। चेस्ट का फोर्थ भाग हम यहाँ पे ले लेंगे। तो मैंने साढ़े आठ इंच की बाजू की चौड़ाई यहाँ पे रख ली है, इस प्रकार से फोल्ड लगा लिया है। और इसकी लेंथ हमको रेडी रखनी है फोर्टीन पॉइंट फाइव की, तो हम एक इंच मार्जिन ऐड करेंगे। अगर नीचे से आपको फोल्ड देना है तो आप डेढ़ इंच का फोल्ड लीजिए।
मैं यहाँ पे नीचे पट्टी लगाऊंगी तो हाफ इंच नीचे का मार्जिन है, हाफ इंच ऊपर का, एक इंच मार्जिन ऐड करके बाजू की कटिंग कर ले रही हूँ। तो इस प्रकार से हम बाजू का निशान ऊपर से तीन इंच पे डाउन करके आर्मोल का शेप दे देंगे। यहाँ हम मुद्दे को इस प्रकार से सेट करते हुए इसकी कटिंग कर लेंगे। जिन लोगों को बाजू की कटिंग में कोई दिक्कत आती है, मेरे चैनल पे बाजू की कटिंग की वीडियो प्रॉपर तरीके से अपलोड है, बस बाजू की कटिंग की ही है वीडियो। उसमें छोटी बाजू, लंबी बाजू कैसे कटिंग करते हैं सारा डिटेल में दे रखा। आप एक बार उस चैनल पे विजिट करके देखिए वीडियो पे, आपको ज़रूर समझ में आएगा। तो इस प्रकार से हमने बाजू की कटिंग कर ली। बाजू की कटिंग करने के बाद हम इस सेंटर में एक निशान लगा देंगे, एक निशान हम यहाँ पे लगा देंगे। यहाँ पे हमारी फिटिंग की सिलाइयाँ आएंगी। अब जो कपड़ा बचता है वहाँ पे हम गले की पट्टियाँ निकालेंगे। तो गले की पट्टी के लिए हम इस प्रकार से कपड़े को सेट करेंगे। यहाँ पे जो हमारी आगे का नेक है उसको इस प्रकार से सेट कर लेंगे, सेट करके कटिंग कर लेंगे। हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए जैसे हम नॉर्मल गला बनाते हैं ऐसे हम कटिंग कर लेंगे। कटिंग करके ये फोल्ड करके हम इसको रेडी करेंगे। तो ये हमने रख लिया। अब हमको पीछे के गले के लिए अरेबी पट्टियाँ निकालनी है तुरपाई के लिए। तो जो अरेबी कपड़ा होगा जहाँ से वहाँ से हमने दो पट्टी निकाल लेनी है इस प्रकार से एक एक इंच की। तो ये रहा एक्स्ट्रा कपड़ा बचा हुआ, इसको हम फोल्ड कर लेंगे। तो ये हमारे simple suit ki cutting complete हो चुकी है। stitching की वीडियो मैं नेक्स्ट वीडियो में लाऊंगी, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जा रही है, आप लोग बोर हो जाते हो, फुल वीडियो वॉच नहीं करते हो, तो इसलिए मैं नेक्स्ट वीडियो में लाऊंगी। तो ये हमारी कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। वीडियो आपको कैसी लगी फीडबैक ज़रूर देना, वीडियो पसंद आई या नहीं, मैं आपके कमेंट का वेट करूंगी। तो वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जैसे मेरे चैनल पे आने वाली हर एक न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को ईजिली मिलता रहेगा। गाइस, प्लाजो की कटिंग एंड stitching की वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब हम फिर मिलेंगे एक न्यू वीडियो के साथ। Thank you for watching my video. Take care, bye bye.